दोस्तों, Target Study IQ के आज के करंट अफेयर्स की इस वीडियो में आप सभी का तहे दिल से मैं सौरभ गुप्ता स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज के वीडियो का pdf आप हमारे Telegram चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका नाम है Target Study IQ. वहाँ पर आपको और भी स्टैटिक जीके के pdf फ्री में दे दिए जाएँगे। तो शुरू करते हैं आज के सबसे पहले क्वेश्चन से। दोस्तों देखिए, पहली बार देश में 21 दिनों का लॉकडाउन चल रहा है और ये समय व्यतीत करना लोगों के लिए बड़ा मुश्किल हो रहा है। यहाँ पर देखिए एक क्वेश्चन क्या बना है, क्वेश्चन ये बना है कि कोविड 19 के लॉकडाउन के दौरान छात्रों में बैठ, घरों में बैठे छात्रों के कौशल को बढ़ाने के लिए किस आईआईटी ने प्रोजेक्ट इसाक लॉन्च कर दिया है? तो इसमें देखो राइट आंसर हो जाएगा IIT Gandhinagar, option number D हो जाएगा सही। देखिए आपको पता है देश के जितने भी संस्थान हैं वो पूरी तरीके से बंद कर दिए गए हैं और सभी बच्चे अपने घर पर पहुँच चुके हैं। इस दौरान घरों में, घरों में बैठे जो छात्र हैं उनके कौशल के विकास को लिए, कौशल के विकास को लेकर किस आईआईटी ने प्रोजेक्ट इसाक लॉन्च कर दिया है? राइट आंसर हो जाएगा आईआईटी गांधीनगर। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अब इसका थोड़ा सा हिस्ट्री और जान लेते हैं। देखो ये जो नाम है प्रोजेक्ट इसाक, ये लिया गया है न्यूटन के नाम से। न्यूटन का पूरा नाम था सर, यहाँ पर सर आइजैक न्यूटन, उन्हीं के नाम से इस नाम को लिया गया है। आखिर न्यूटन के नाम से ही इस प्रोजेक्ट का नाम क्यों लिया गया है? क्योंकि इससे पहले भी पूरे विश्व में प्लेग, मलेरिया जैसी बहुत सारी बीमारियाँ जब उस समय आई थी तो उस समय ये भी इसी वायरस के जैसी ही थी, लाखों लोग इसमें मारे गए थे। उस समय भी हमारे पास में इन बीमारियों के लिए वैक्सीन्स अवेलेबल नहीं थी। बिल्कुल वही हाल आज के समय चल रहा है। तो हुआ क्या था कि लंदन में 1965 में, सॉरी 1665 में लंदन में क्या हुआ था, प्लेग नाम की बीमारी वहाँ पर पूरी तरीके से फैल गई थी, जिसकी वजह से कॉलेज था ट्रिनिटी कॉलेज कैम्ब्रिज द्वारा, जो इसाक न्यूटन है वो उसी कॉलेज में पढ़ा करते थे, उनको घर भेज दिया गया था। जिससे क्या था, उस समय उनकी एज लगभग 22 साल की रही होगी। तो 22 साल के जो न्यूटन थे वो कॉलेज से जब घर पहुँचे तो उसी दौरान ही उन्होंने अपने जीवन के सबसे बड़े सिद्धांतों की खोज करी थी। उनमें से कुछ थे जैसे कि ग्रेविटेशनल फोर्स जो है ये उन्होंने उसी दौरान ही इन्वेंट किया था। प्रकाशिकी जो है ये भी उसी समय इन्वेंट किया था। तो उसी प्रकार से इसी चीज़ को देखते हुए जिस प्रकार से न्यूटन ने लॉकडाउन के दौरान ये सब चीज़ें इन्वेंट करी थी, आ, उसी प्रकार से इस समय जो लॉकडाउन चल रहा है न्यूटन की लाइफ से प्रेरित होकर इस प्रोजेक्ट को शुरू किया गया है आईआईटी गांधीनगर के द्वारा।
इसमें देखो आईआईटी गांधीनगर के जो इस समय के डायरेक्टर हैं वो है प्रोफेसर सुधीर जैन, ठीक है। इस समय आईआईटी गांधीनगर की जो स्थापना है ये सन 2008 में करी गई थी। अब इसी लॉकडाउन को लेकर एक दूसरा प्रश्न क्या बना है, क्वेश्चन बना है कि 21 दिन 21 डेज वेट लॉस प्रोग्राम, यानी कि 21 दिन में वजन घटाने का ये जो प्रोग्राम है के लिए सरकार ने फिट इंडिया मूवमेंट के तहत किसके साथ में एक साझेदारी करी है? तो राइट आंसर हो जाएगा अभिनेत्री Shilpa Shetty, option number C सही हो जाएगा। आ, सरकार की तरफ से एक मूवमेंट चलाया जा रहा था जिसका नाम है फिट इंडिया मूवमेंट, ठीक है। तो इसमें बहुत सारी फिजिकल एक्टिविटीज़ और स्पोर्ट्स का ऑर्गेनाइज किया जाता है। तो हाल ही में लॉकडाउन में लोगों का मन, घर में मन लगा रहे, वो कुछ कौशल सीखें, बेकार ना बैठें, इस वजह से अभी 21 दिनों के लिए एक वेट लॉस प्रोग्राम को लॉन्च किया गया है, जिसके लिए शिल्पा शेट्टी के साथ में एक करार हस्ताक्षर किए गए हैं। तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। इसमें वो अपने चैनल पर, जैसा कि आप देख सकते हैं, फिट इंडिया मूवमेंट के साथ में मिलकर 21 दिन का ये प्रोग्राम जो है वेट लॉस चैलेंज स्टार्ट किया गया है, जिसमें कि वो वेट लॉस कैसे करें इस चीज़ पर अपना ये प्रोग्राम लॉन्च करेंगी। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, इसमें आप घर में बैठे ही फ्री में इस प्रोग्राम को अटेंड कर सकते हैं और देखा जाए तो बहुत ही अच्छी चीज़ है। आप खाली समय में 21 दिनों में अपना वेट लॉस करने के लिए कुछ तो कदम उठा सकते हैं। तो शुरू करते हैं अगला क्वेश्चन। हाल ही में हेल्थ मिनिस्ट्री ने हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विनिन को किस प्रकार की दवाइयों में शामिल करने की घोषणा कर दी है? तो ये जो हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन है इसको शेड्यूल एच वन ड्रग्स में शामिल कर दिया गया है। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अच्छे से समझना कि हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन को शेड्यूल एच वन ड्रग में शामिल कर लिया गया है। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। आखिर इस दवाई को शेड्यूल, किसी भी दवाई को शेड्यूल एच वन ड्रग में शामिल करने से क्या बदल जाता है? देखो, जब भी किसी दवाई को शेड्यूल एच वन ड्रग में शामिल कर लिया जाता है तो इसका मतलब है कि वो दवाई जो होगी वो बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन को आप नहीं खरीद सकते हैं। अगर आप मेडिकल स्टोर पर जाएंगे और इस दवाई को मांगेंगे तो वहाँ पर आपको वो दवाई नहीं दी जाएगी जब तक आप अपने मेडिकल वाला जो पर्चा होता है वो उनको शो नहीं करेंगे। साथ ही साथ में जितने भी मेडिकल स्टोर्स हैं उनको ये गाइडलाइंस होती है जिसका उन्हें पालन करना होता है। इस प्रकार की दवाइयों के लिए क्या होता है, उनकी दुकान पर आपको एक अलग से रजिस्टर मिलेगा जिसमें जितनी भी दवाइयां जिनको शेड्यूल एच वन ड्रग्स में शामिल किया गया है उसमें जिस म-, जो मरीज इस दवाई को लेने जाएगा उसका पेशेंट का नाम लिखा होगा, किस डॉक्टर ने रिकमेंड किया है उसका नाम दिया जाएगा और दवाई के बारे में डिटेल इसमें लिखी जाएगी।
अब इस चीज़ का कारण क्या है? कारण दोस्तों सिर्फ ये है कि हाल ही में आईसीएमआर ने, भारत के आईसीएमआर ने रिकमेंड किया था कि ऐसे लोगों के लिए जो कोरोना वायरस के मरीजों की देखभाल कर रहे हैं उनको कोरोना वायरस ना हो जाए, इस वजह से ये जो दवाई है हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन ये अच्छा काम कर रही है, तो ऐसे लोगों को वो दवाई दी जा रही है। इस वजह से इस दवाई के एक्सपोर्ट पर भी पूरी तरीके से बैन लगा दिया गया है। साथ ही साथ में इसको डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के बिना आप नहीं खा सकते हैं। तो यहाँ पर देखो इसका राइट आंसर हो जाएगा कि इसको शेड्यूल एच वन ड्रग्स में शामिल कर लिया गया है। एक चीज़ यहाँ पर आपको और समझना है कि जब भी आप दवाई खरीदने जाते होगे तो अगर किसी भी दवाई में यहाँ पर आर एक्स और ये रेड कलर की स्ट्रिप अगर आपको दिख रही है, यानी कि ये वो दवाइयाँ होती हैं जिनको किसी भी प्रकार से आप डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के बिना नहीं ले सकते हैं। अब चूंकि इसको, अ, शेड्यूल एच वन में शामिल किया गया है, इस वजह से अब ये जो हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन दवाई है इसमें भी आपको ये रेड वाली पट्टी देखने को मिलेगी, ठीक है, आर एक्स लिखा हुआ होगा, जिसका मतलब है कि बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के आप इस दवाई को मेडिकल स्टोर से परचेस नहीं कर पाएंगे। दोस्तों आप सभी लोगों के लिए खुशखबरी है, जैसा कि मैंने आपको बताया था अगले दो दिनों के लिए मैंने पिछले तीन महीने के करंट अफेयर्स पर अभी एक डिस्काउंट चला दिया है, जिसमें कि आपको यहाँ पर दो नहीं दो की जगह तीन महीने का करंट अफेयर्स मिलेगा, जिसमें कि आपको दिसंबर 2019, जनवरी 2020 और फरवरी 2020, ठीक है, फरवरी 2020, ये तीन महीने का जो करंट अफेयर्स है इसको आप परचेस कर सकते हैं, जिस पर आपको फिफ्टी रुपीज़ का डिस्काउंट दिया जा रहा है। कोई कोड का इस्तेमाल नहीं करना है, कोई कोड का इस्तेमाल नहीं करना है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, जाकर उस पर पेमेंट करिए। पेमेंट करने के एक से दो घंटे के अंदर आपको pdf दिया जाएगा। pdf आपकी ईमेल आईडी पर सेंड कर दिया जाएगा। फिफ्टी रुपीज़ का डिस्काउंट इसमें मिलेगा। अब जो लोग देखो बैंकिंग की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए मैं बता देता हूं, हाल ही में आरबीआई ने अपना बाई मंथली मॉनेटरी पॉलिसी जो है वो लॉन्च कर दिया गया है। ये जो, अ, आरबीआई की तरफ से जो पॉलिसी रेट्स होते हैं ये समय-समय पर चेंज होते रहते हैं। इस वजह से ये जो डेटा मैं अभी करवा रहा हूँ, किसी भी एग्जाम को देने जाओगे उससे पहले इस डेटा को फिर से वेरीफाई जरूर कर लेना, क्योंकि दो महीने के बाद में हो सकता है ये चेंज भी हो जाए। इस समय देश के अंदर जो परिस्थिति बनी हुई है उसके हिसाब से आरबीआई ने जो अपना ये डेटा पेश किया है उसमें देखो क्या-क्या चीज़ें हैं। सबसे पहले तो देखो रेपो रेट जो है उसमें कितना चेंज किया गया है। पहले रेपो रेट था 5.15%, इसको 4.40% कर दिया गया है। इसी में घुमाकर ये भी पूछ लेता है कि बताओ रेपो रेट में कितने बीपीएस यानी कि बेसिस पॉइंट का चेंज किया गया है, तो यहाँ पर 75 बेसिस पॉइंट का चेंज कर दिया गया है। इसी प्रकार से एक रेट होता है रिवर्स रेपो रेट, तो रिवर्स रेपो रेट पहले था 4.90%, जिसको चेंज करके 4% कर दिया गया है, जिसमें 90 बेसिस पॉइंट का चेंज आया है। ये चीज़ जरूर याद रखना, आजकल एग्जाम में इसी फॉर्मेट में पूछ रहा है, ठीक है। आगे चलते हैं।
इसी प्रकार से एक रेट होता है मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी रेट, जिसको 5.0 प्रतिशत से 4.65 परसेंट कर दिया गया है। इसमें 25 बेसिस पॉइंट का चेंज आ गया है। इसी प्रकार से एक रेट होता है बैंक रेट, जो कि 5.40 परसेंट से 4.65 परसेंट कर दिया गया है। इसमें 25 बेसिस पॉइंट का चेंजेस आ गए हैं। इसी प्रकार से कैश रिजर्व रेशियो, इनका फुल फॉर्म भी याद करते हुए चलना, सी आर आर का मतलब होता है कैश रिजर्व रेशियो, इसको 3 परसेंट से बढ़ाकर 4 प्रतिशत कर दिया गया है और ये 100 बेसिस पॉइंट का यहाँ पर इसमें चेंज देखने को मिला है। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, जल्दी से आपको याद हो जाएगा। ठीक है, चलते हैं आगे। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में लॉन्च की गई एक पुस्तक जिसका नाम है लीजेसी ऑफ लर्निंग, ठीक है, किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये जो पुस्तक है लीजेसी ऑफ लर्निंग, जिसका इस समय बड़ा चर्चा चल रहा है, इसको लिखा है सविता छाबरा ने। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा कि लीजेसी ऑफ लर्निंग पुस्तक को लिखा है सविता छाबरा ने। तो यहाँ पर इस पुस्तक का फोटो देखेंगे जिसमें देखो लिखा है लीजेसी ऑफ लर्निंग, पुस्तक को लिखा है सविता छाबरा ने। सविता छाबड़ा का फोटो आपको यहाँ पर दिख रहा है। यहाँ पर एक मोर पंख लगा हुआ है, इसका मतलब क्या है समझना ध्यान से। ये जो पुस्तक है मोर पंख यूज करते थे भगवान कृष्ण, ठीक है, तो ये जो पुस्तक है ये भगवत गीता के श्लोकों से, के, से लिखी गई है। भगवत गीता के कुछ सेलेक्टेड श्लोक हैं जिनको निकालकर बेहतर तरीके से इसका एक्सप्लेनेशन लिखकर सविता छाबरा के द्वारा प्रस्तुत किया गया है। तो सविता छाबरा इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब ये छब-, सविता छाबरा है कौन? सबसे पहले तो ये जानो कि ये जो पुस्तक है चूंकि भगवत गीता पर आधारित है, इस वजह से पुस्तक इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब इसको लिखने वाला जो है सविता छाबरा वो भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो इस समय एक कंपनी है जिसका नाम है hygienic research institute private limited, उसकी चेयरपर्सन है, ठीक है, इस वजह से इंपॉर्टेंट है, पुस्तक भी इंपॉर्टेंट है, तो आपको याद रखनी है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि हाल ही में विकसित की गई गेहूं की नई किस्म जिसका नाम है M A C S four zero two eight में किस पोषक तत्व की अधिकता है? तो बड़ी खुशी की बात है दोस्तों, कोरोना वायरस के चलते कोई अलग न्यूज़ उभर कर सामने नहीं आ पा रही है। यहाँ पर आपको बता दूं कि एक गेहूं की एक नए किस्म की हाल ही में खोज करी गई है जिसका ना, जिसमें क्या है, प्रोटीन की मात्रा बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो ये नए प्रकार का गेहूं है जिसका नाम है M A C S four zero two eight, इसको हाल ही में भारत में विकसित किया गया है जिसमें प्रोटीन की मात्रा बहुत अधिक है। यहाँ पर आप इसका फोटो देख सकते हैं कि गेहूं की नवीनतम प्रजाति M A C S four zero two eight जिसमें प्रोटीन की मात्रा बहुत अधिक है। अब इसमें देखो और भी डिटेल्स दे रखी हैं जो कि आप इस वीडियो के, इसका टेलीग्राम से pdf डाउनलोड करके अच्छे से पढ़ लेना। टेलीग्राम में हमारे चैनल का नाम है Target Study IQ, उसको अच्छे से याद कर लेना। वहाँ पर आपको और भी बहुत सारी किताबें फ्री में दे दूंगा।
कोविड 19 से लड़ने के लिए चिकित्सा सामग्री के निर्माण के लिए सिडबी ने किस नाम से एक अभियान की शुरुआत करी है? तो राइट आंसर हो जाएगा हाल ही में सिडबी ने सेफ नाम से एक अभियान की शुरुआत करी है, जो कि कोविड 19 से लड़ने के लिए सुरक्षा संबंधी सामान बनाएगा, जिसमें आपका मास्क हो जाएगा। इसके अलावा और भी जो सर्जरी के इक्विपमेंट्स होते हैं उनका डेवलपमेंट करने के लिए सेफ नाम से एक प्रोग्राम की शुरुआत SEBI ने करी है। तो यहाँ सिडबी ने करी है। सिडबी का यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो सेफ प्रोग्राम है इसका फोटो भी आपको यहाँ पर दिख रहा होगा। सेफ का फुल फॉर्म होता है SIDBI assistance to facilitate emergency response against corona virus, ये इसका फुल फॉर्म हो जाएगा जो कि आपको पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में किस भारतीय कंपनी ने मात्र पचहत्तर सौ रुपये से भी कम लागत में अम्बू बैग वेंटिलेटर विकसित किया है? तो एक विशेष प्रकार का वेंटिलेटर होता है, पोर्टेबल होता है, जिसको अम्बू बैग वेंटिलेटर के नाम से जानते हैं। अमूमन इसका खर्चा जो है पाँच लाख से दस लाख के बीच में आता है, लेकिन भारत की एक कंपनी है महिंद्रा एंड महिंद्रा, जो कि गाड़ियां बनाती थी, उसने पचहत्तर सौ से भी कम रुपीस में इस वेंटिलेटर को डेवलप कर दिया है। आपने सभी लोग अगर सोशल मीडिया यूज़ करते होंगे तो इनका फोटो आपने देखा होगा। बहुत ही नेक दिल इंसान है, इन्हीं ने ही इस चीज़ को अनाउंस किया है कि महिंद्रा ने पचहत्तर सौ से कम की लागत में भी अम्बू बैग वेंटिलेटर इस मुसीबत की घड़ी में बनाकर तैयार कर दी है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। कोविड नाइन्टीन का स्वयं मूल्यांकन करने के लिए एक टूल लॉन्च करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? राइट आंसर हो जाएगा गोवा। पूरे भारत का पहला राज्य बना है गोवा, जिसने एक टूल को डेवलप किया है। आप घर बैठे ही ऑनलाइन ये पता कर सकते हैं कि आपको कोरोना वायरस हुआ है या नहीं हुआ है। तो ये जो सेल्फ असेसमेंट कह सकते हो टूल है, इसमें कुछ सिम्टम्स आपको दिए होते हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर ये वर्क करता है, जिसमें कि आप उस टूल को एनालाइज करेंगे तो आप ये पता कर सकते हैं कि आपके अंदर वो लक्षण हैं या नहीं है। इस प्रकार से गोवा इसको आ, कह सकते हो लॉन्च करने वाला पूरे भारत का पहला राज्य बन गया है। तो ये जो टूल है जिसको गोवा ने अभी लॉन्च किया है, इसका नाम क्या है ये भी पूछा जा सकता है। टेस्ट योरसेल्फ गोवा, इस नाम से इस ऐप को लॉन्च किया है। टेस्ट योरसेल्फ गोवा, इस नाम से इस ऐप को लॉन्च कर दिया गया है। ठीक है, तो गोवा की इस कैपिटल क्या है? पणजी, सभी को पता होना चाहिए। साथ ही साथ में जो एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है इसके लिए आप pdf अच्छे से डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। प्रमोद सावंत और गवर्नर का नाम है सत्यपाल मलिक। अगला क्वेश्चन बना है कि किस देश की मेडिकल कंपनी जिसका नाम है एबॉट लेबोरेटरीज ने मात्र पाँच मिनट में कोविड नाइन्टीन का पता लगाने वाली एक किट तैयार कर ली है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, America. America इसका राइट आंसर हो जाएगा। Option number B is the right answer कि हाल ही में अमेरिका ने हाल ही में अमेरिका ने एक ऐसी अमेरिका की एक कंपनी है जिसका नाम है एबॉट लेबोरेटरीज, उसने मात्र पाँच मिनट के अंदर में कोरोना वायरस का पता लगाने वाली इस किट को तैयार कर दिया है। हालांकि ये जो किट है अभी सिर्फ अमेरिका में ही अवेलेबल है। ये एक दिन में पचास हज़ार से भी टेस्ट ज़्यादा टेस्ट कंडक्ट कर सकती है। ठीक है, चलते हैं आज के करंट अफेयर्स के रिवीजन पर। उससे पहले दोस्तों, अगर आपको करंट अफेयर्स में बहुत अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। चलिए, सबसे पहला क्वेश्चन है कि प्रोजेक्ट इसैक किस आईआईटी ने लॉन्च किया है? तो आईआईटी गांधीनगर हमने इसका राइट आंसर पढ़ा था। 21 दिन के लिए फिट इंडिया मूवमेंट के तहत किस अभिनेत्री के साथ में हस्ताक्षर हुए हैं? शिल्पा शेट्टी इसका राइट आंसर हो गया था। हेल्थ मिनिस्ट्री ने हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विनिन को किस प्रकार की दवाइयों में शामिल किया है? शेड्यूल एच वन ड्रग में शामिल कर लिया गया है। लीजेसी ऑफ लर्निंग पुस्तक की लेखिका कौन है? तो लेखक का नाम है यहाँ पर सविता छाबरा। ऑप्शन देकर टिक कर देना। हाल ही में नया प्रकार का जो गेहूं बनाया गया है जिसका नाम है M A C S four zero two eight, इसमें किस पोषक तत्व की अधिकता है? प्रोटीन इसमें भरपूर मात्रा में पाया जाएगा। हाल ही में सिडबी ने किस नाम से एक योजना को लॉन्च किया है कोविड के खिलाफ? तो सेफ नाम से योजना की शुरुआत करी है। हाल ही में किस कंपनी ने पचहत्तर सौ रुपये में अम्बू बैग वेंटिलेटर बनाने की घोषणा करी है? तो महिंद्रा एंड महिंद्रा इसका राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में स्वयं का मूल्यांकन करने के लिए टूल लॉन्च करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? तो गोवा इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किस देश की एबॉट कंपनी ने पाँच मिनट में कोरोना वायरस का पता लगाने वाली किट को तैयार कर लिया है? तो अमेरिका की ये कंपनी है जिसने ऐसा विकसित कर लिया है। टेलीग्राम सभी लोग ज्वाइन कर लेना, वहां पर बहुत सारा स्टडी मटेरियल फ्री में दिया जाता है। अगला प्रश्न है जिसका आंसर आपको देना है कि कोविड 19 के प्रकोप के चलते आरबीआई ने ईएमआई चुकाने के लिए कितने महीनों की छूट दे दी है? जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर लिख देना। Thank you for watching this video once again. Target study IQ में आपका स्वागत रहेगा।